हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। डेली की तरह आज हम लोग फिर से रात को नौ बजे मिल रहे हैं। हम लोग कर क्या रहे हैं वो बता देते हैं। हम लोग डेली यूनिवर्सिटी का गेस पेपर, रुक जाइए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये हम लोगों का गेस पेपर है, देख लीजिए किस यूनिवर्सिटी का गेस पेपर है और ये वैशाली पब्लिकेशन का गेस पेपर है। हम लोग डेली इस गेस पेपर का video solution देखते हैं, जिसमें हम लोग सेट थ्योरी कंप्लीट कर चुके हैं, मैट्रिसेस कंप्लीट कर चुके हैं और लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम कंप्लीट कर चुके हैं। तीन लेसन हम लोग कंप्लीट हैं। अगर आप लोग वो तीन लेसन नहीं देखे हैं तो जाइए प्लेलिस्ट में जाइए, आप लोगों को सभी वीडियो मिल जाएगा और आप लोग देख लीजिएगा। आज हम लोग थ्योरी ऑफ इक्वेशन करने वाले हैं। तो देखिए मैं सिर्फ आप लोगों को आंसर नहीं बताऊंगी, मैं पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी, तो वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा अगर आप लोग थ्योरी ऑफ इक्वेशन का सभी क्वेश्चन अच्छे से समझना चाहते हो तो। और अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिले और कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों से मिस नहीं हो। और आप लोगों को क्या करना है, अगर आप लोग चाहते हो मैं मतलब कि मेरे टेलीग्राम आईडी से ज्वाइन होना, तो आप लोग अबाउट सेक्शन में जाइए, टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, उस पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाइए। और हम मेरा टेलीग्राम आईडी क्या है आप लोग लिख लीजिए, Supriya underscore education underscore hub दो हज़ार तीन। आप लोग ये हम मेरा ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी से आप लोग मुझसे कनेक्ट हो सकते हो, जिसमें मैं आप लोगों को जो भी वीडियो डालती हूँ उसका लिंक शेयर कर देती हूँ। और जो भी वीडियो डालने वाली होती हूँ, जैसे आज दिन में मुझे कितना वीडियो डालना है, कितने बजे कौन सा वीडियो डालना है, ये सभी का इन्फॉर्मेशन मैं उस टेलीग्राम चैनल पे दे देती हूँ। तो आप लोग चाहो तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और चलिए तो हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। अभी तक सभी स्टूडेंट आ गए होंगे, अगर जो भी स्टूडेंट नहीं आए तो सभी को लिंक शेयर करके आप सभी को बुला लीजिए। maths honours वालों के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो हम लोग आज थ्योरी ऑफ इक्वेशन के सभी क्वेश्चनों को डिटेल में समझेंगे जो भी गेस पेपर में दिया गया हुआ है। आप लोग के एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आएगा तो यहीं से आने वाला है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। देखिए सबसे पहले ग्रुप सी है ये हम लोग का थ्योरी ऑफ इक्वेशन आज पढ़ रहे हैं, multiple choice question. First number question है, alpha is the root of f x equal to zero if and only if f x is क्या होगा। तो देखिए मैं आप लोगों को बताती हूँ, अगर कोई भी वैल्यू अगर किसी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, जैसे हम लोग, जैसे आप लोगों को मैं बताती हूँ, वेट कीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर वन आप लोग को दिखाई दे रहा है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या है, हम लोग को बोल रहा है F x equal to zero कब होगा। ओके, तो आप लोगों को पता होगा, अगर देखिए जैसे x square minus one equal to zero है, ओके, तो अगर x square equal to one करेंगे तो x equal to plus minus one आता है ना। तो आप लोगों को देखिए मैं कैसे समझाऊं, अगर कोई भी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है ना तो वो होता है डिविजिबल बाई। जैसे अगर f x equal to alpha, देखिए f x equal to zero है, अगर अल्फा इसका रूट है तो hundred percent f of alpha equal to zero होगा। अगर f of alpha equal to zero होगा, कहने का मतलब एक्स माइनस अल्फा से वो पूरी तरीके से डिविजिबल होगा। तो हम लोगों का इसका answer option number C correct होगा। आप लोग ये पहले भी पढ़े होंगे। इसमें देखिए अगर alpha f x equal to zero का रूट है, मतलब ये अल्फा इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो f x equal to zero, f x equal f alpha equal to zero, f alpha equal to zero कब होगा? वो तभी होगा जब एक्स माइनस अल्फा पूरी तरह से इससे डिविजिबल होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर टू है हम लोगों का f x equal to x of five minus six x four और क्या है हम लोगों का प्लस सेवन एक्स क्यू। आप लोगों को शायद पूरा अच्छा से नहीं दिख रहा होगा, रुक जाइए मैं कुछ करती हूँ। तो प्लस सेवन एक्स क्यू है, उसके बाद हम लोगों का क्या है plus x square plus x plus two. ये हम लोगों का एफ एक्स दिया हुआ है और पूछ रहे हैं f of ten equal to क्या होगा। तो हम लोग क्या देखिए मैं आगे बहुत अच्छा अच्छा ट्रिक बताने वाली हूँ आप लोगों को, तो इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप लोग किसी भी आंसर को टिक कीजिएगा ना तो आप लोगों को पता रहेगा कौन से ट्रिक से हम लोग कर रहे हैं। तो देखिए हम लोगों का यहाँ पे क्या है f of ten equal to x के जगह पे टेन डालिए तो क्या होगा हम लोगों का ten to the power five minus six into ten to the power four plus seven into ten to the power cube plus ten का square plus ten plus two. तो देखिए हम लोग क्या आएगा टेन के पावर फाइव है हम लोगों का, तो यहाँ से क्या हो जाएगा वन जीरो एक दो तीन चार पाँच जीरो, यहाँ क्या होगा सिक्स इंटू दस मतलब सिक्स पे एक दो तीन चार जीरो, यहाँ क्या होगा सेवन के पावर जीरो है तो यहाँ सेवन पे थ्री जीरो, यहाँ क्या हो जाएगा हम लोगों का hundred plus ten plus two. तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए अगर आप लोग लालजी प्रसाद का बुक को बनाते होंगे ना तो आप लोग को ये सभी क्वेश्चन आता होगा। क्यों मैं बताऊं, क्योंकि इस गेस पेपर में जो भी क्वेश्चन लिया गया हुआ है ना सभी लालजी प्रसाद का जो बुक मैं बनाई हुई हूँ पूरा का पूरा मैं कंप्लीट की हुई हूँ, तो उसके पीछे का जो ऑब्जेक्टिव है ना वही सब क्वेश्चन है इसमें, पूरा लाइन पूरा क्वेश्चन नंबर नंबर तक सेव है, क्वेश्चन नंबर भी वही है। अगर आप लोग के पास बुक होगा तो आप लोग जाके चेक कीजिएगा, सबसे पीछे पलटिएगा और आप लोग देखिएगा तो गेस पेपर में जो क्वेश्चन दिया गया हुआ है वही आप लोगों का जो बुक है ना उसके पीछे भी दिया हुआ है। ओके, तो चलिए हम लोगों का क्या है, देखिए एफ ऑफ टेन रख दिए तो क्या हो जाएगा, हम लोग यहाँ से ये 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 देखिए, उसके बाद आप लोग सॉल्व करके निकाल लीजिएगा तो क्या होगा। आप लोग सबसे अच्छा कीजिए क्या है, इसमें से कुछ कॉमन लेके बनाइए ताकि आप लोगों का आसानी हो। देखिए यहाँ पे क्या कीजिएगा, यहाँ पे आप लोग ten to the power four common ले लीजिए तो क्या बचेगा, टेन माइनस सिक्स। यहाँ पे आप लोग टेन के पावर स्क्वायर कॉमन ले लेंगे ना, ये करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग ऐसे ही करिए ताकि जल्दी हो जाए। तो यहाँ पे क्या होगा, सेवन से टेन के पावर तो सेवेंटी और प्लस वन, और यहाँ पे हम लोगों का ट्वेल्व। तो ये क्या होगा, दस में से छः जाएगा तो चार, और चार पे एक चार गो जीरो, मतलब चार जीरो प्लस ये क्या है, seventy plus one seventy one और सेवेंटी वन पे दो जीरो, और ये हम लोगों का क्या है ट्वेल्व। कहीं पे सब जगह मैं सही कर रही हूँ ना, हाँ। तो ये हम लोगों का क्या हो जाएगा, चालीस हज़ार सैंतालीस सौ बारह। देखिए सैंतालीस हज़ार एक सौ बारह, मतलब ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो गया। समझे। देखिए अगर आप लोग ऐसे करके सॉल्व करते तो आप लोग से गलती होने की संभावना भी रहती, लेकिन अगर आप लोग कॉमन, देखिए मैं इस, ये जानबूझ के की थी ताकि आप लोग ऐसे करके कंफ्यूज हो, लेकिन आप लोगों को ऐसे नहीं करना है। आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को कॉमन लेके सॉल्व कर लेना है क्वेश्चन को। ओके, समझ में आया, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है हम लोगों का, every equation of n degree has. तो देखिए अगर इक्वेशन का तीन डिग्री है तो आप लोग को जो रूट आएंगे वो तीन आएंगे। अगर इक्वेशन का पाँच डिग्री है तो उसका जो रूट आएगा वो पाँच आएगा। अगर इक्वेशन का दस, दस मतलब कि डिग्री है तो उसका रूट आएगा वो दस आएगा। तो जितना उसका डिग्री होता है उतना ही रूट होते हैं। आप लोग ये मतलब कि जो थ्योरम पढ़े होंगे ना, इस उस थ्योरम में प्रूव भी किए होंगे, इस थ्योरम को प्रूव भी करना होता है। अगर आप लोग का सब्जेक्टिव एग्जाम होता है तो मैं प्रूफ करना बताती, लेकिन आप लोग बस इतना याद रखिए जितना डिग्री का इक्वेशन होता है उसका रूट भी उतना ही आता है। तो ये हम लोग का एन डिग्री का इक्वेशन है तो उसका रूट भी एन रूट आएगा। देखिए मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करके अच्छे से हिंदी में बता रही हूँ ताकि आप लोग अगर हिंदी मीडियम में पढ़े होंगे class eleven twelve class eleven twelfth में तो आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं हो। इसके लिए ही मैं आप लोगों के लिए ये video solution लाई हूँ। इसी तरीके से नहीं बना देती, मैं आप लोगों को समझने के लिए ही बनाती हूँ। तो आप लोगों को अगर नहीं समझ में आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए ताकि आगे जो वीडियो मैं बनाऊँ उसमें आप लोगों को पूरी तरीके से समझाने की कोशिश करूँ। ओके, आप लोग समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रही हूँ। मैं वीडियो तो बनाती हूँ आप ही लोग के फ़ायदा के लिए, अगर आप लोग को समझ में ही नहीं आएगा तो फिर मेरा बनाने का कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। इसके लिए मैं आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेन करती हूँ। आप लोगों का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन समझ में आया कैसे हुआ कि अल्फा अगर रूट है f x equal to zero का मतलब अल्फा इसको सेटिस्फाई करेगा, f f alpha equal to zero, और ये तभी पॉसिबल है जब वो हम लोग का इक्वेशन जो है ना वो डिविजिबल होगा एक्स माइनस अल्फा से। ये क्वेश्चन आप लोग क्लास एट या नाइन में प्रूफ शेषफल थ्योरम पढ़े होंगे, अगर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट होंगे तो आप लोग को पता होगा इस टाइप का। अगर एक्स इक्वल टू वन दिया हुआ रहता था किसी इक्वेशन का रूट तो आप लोग एक्स माइनस जैसे वन दिया हुआ है किसी इक्वेशन का रूट तो आप लोग उसको एक्स माइनस वन से डिवाइड करके आप लोग उस इक्वेशन का अदर रूट निकालते थे। आप लोग को याद आ रहा होगा, याद आ रहा है ना?
और सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या है, एफ एक्स दिया हुआ और एफ ऑफ टेन निकालना है। तो आप, आप लोग क्या किए, यहाँ पे टेन रख दिए और इस इक्वेशन को सॉल्व किए। और इस इक्वेशन को सॉल्व करने में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, तो आप लोग कॉमन निकाल के सॉल्व किए ताकि जल्दी से हो गया है। तो हम लोगों का क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है, every equation of n degree है। देखिए जितना डिग्री का इक्वेशन होता है उसके रूट उतना ही होते हैं। जैसे ये हम लोग का फाइव डिग्री का इक्वेशन है तो आप लोग इसका रूट निकालेगा तो पाँच आएगा। जैसे x square minus one equal to zero है तो हम लोग का एक्स स्क्वायर मतलब इसका डिग्री दो है तो इसका रूट दो आएगा और रूट दो क्या आएगा, वन और माइनस वन। ओके, तो वन टू थ्री हम लोग सॉल्व कर लिए अच्छे से। फोर नंबर का देखिए ये थ्री और फोर दोनों के दोनों थ्योरम है। फोर नंबर क्या है, every polynomial equation of n odd degree, जितना भी पोलिनोमियल इक्वेशन होते हैं ऑड डिग्री के वो हम लोग के क्या होते हैं। तो देखिए मैं आप लोगों को कुछ थ्योरम आप लोगों को बता देती हूँ। जैसे आप लोग थ्योरम लिखिएगा, मैं चार पांच थ्योरम आप लोगों को लिखा देती हूँ जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए थ्योरम लिखिए आप लोग। तो चलिए मैं थ्योरम लिखवा रही हूँ, आप लोग थ्योरम लिखिए। सबसे पहला थ्योरम है हम लोगों का, every equation of nth degree has n roots and no more. मतलब अगर डिग्री एन है तो उसका रूट एन ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। तो ये थ्योरम आप लोग लिख लीजिए अच्छे से अपने कॉपी में लिखिए, every equation of nth degree, every equation of nth degree has n roots and no more. यही क्वेश्चन नंबर थ्री में जो पूरा पूछा गया था इसी थ्योरम पे बेस है, every equation of nth degree has n roots and no more. Second theorem क्या है हम लोगों का, देखिए सेकेंड थ्योरम हम लोगों का है, in the equation with real coefficient imaginary roots occur in conjugate pair. तो आप लोग ये भी याद रखिए, इमेजिनरी रूट जो होता है ना वो हम लोगों का कंजुगेट पेयर में आता है। मतलब अगर ए प्लस आई बी अगर एक रूट है उसका तो हंड्रेड परसेंट उसका ए माइनस आई बी भी उसका रूट होगा। ओके, तो ये सब थ्योरम याद रखिएगा, तो आगे का क्वेश्चन सॉल्व करने में आप लोगों को बहुत आसानी होगी। तो आप लोग इसको याद रखिएगा। Okay, imaginary roots occur in conjugate pair, imaginary roots occur in, कल के वीडियो में शायद सबको अच्छे से समझ में नहीं आया था तो मुझे बहुत कमेंट आया था, इसके लिए मैं इस वीडियो में अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि आप लोगों को किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़े। ओके, देखिए पहला ये इस ये थ्योरम समझ गया, दूसरा ये समझ गया, इसका प्रूफ भी है। अगर आप लोग का सब्जेक्टिव एग्जाम होता है ना तो मैं तो गारंटी दे सकती थी आप लोग को ये प्रूफ करने के लिए जरूर आता, in the equation with real coefficient imaginary roots occur in conjugate pair. लेकिन आप लोग खुशी मनाइए कि आप लोग का ऑब्जेक्टिव हो रहा है, ऑब्जेक्टिव हो रहा है उससे बहुत फायदा होगा। और एक था हम लोग का इरेशनल रूट जो होता है ना वो भी कंजुगेट पेयर में आते हैं। जैसे अगर अल्फा प्लस रूट बीटा है तो अल्फा माइनस रूट बीटा भी आएगा। ओके, तो ये इसी का है, तो आप लोग लिख सकते हो irrational roots occur in conjugate pair, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए।
इरेशनल रूट्स, आप लोग ये जो गेस पेपर का video solution का वीडियो देखते हैं तो आप अपना गेस पेपर खोल के बैठिएगा और कॉपी लेके बैठिएगा। ओके, मेरे से मैं जो सॉल्व करती हूँ उससे पहले आप लोग सॉल्व करके रखिएगा, और नहीं जो आएगा वो मेरे से समझ लीजिएगा। Irrational roots occur in conjugate pair. चलिए ये तीन आप लोगों को अच्छे समझ में आया ना? अ-, अगर फिर भी अगर मैं इतना अच्छा से समझा रही हूँ फिर भी नहीं समझ में आया फिर भी बताइएगा आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में। ओके देखिए, और तीसरा थ्योरम है हम लोग का every equation of an odd degree, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है। इस थ्योरम से आप लोग के एग्जाम में जरूर क्वेश्चन आएगा। मैं ऐसी फ्री में कुछ नहीं बता रही हूँ आप लोगों को, मतलब कि सभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है वही बताऊंगी और एक्स्ट्रा कुछ आप लोगों को नहीं पढ़ाऊंगी क्योंकि आप लोगों का एग्जाम बहुत नज़दीक है और मैं ज़्यादा आप लोगों पर बर्डन नहीं डालना चाहती हूँ। देखिए, every equation of an odd degree, every equation of an odd degree has at least one real root, has at least one real root. Every equation of an odd degree has at least one real root whose sign is opposite to that of absolute term. Whose sign is, whose sign is opposite to that of, opposite to that of absolute term. Okay, तो देखिए अब जैसे मैं आप लोगों को एक एग्जांपल समझाती हूँ। अगर x plus one equal to zero है, okay, x plus one equal to zero है, तो ये हम लोगों का जो है इसका आप लोग से कोई पूछेगा इसका डिग्री क्या है, तो इसका x का पावर क्या है, मैक्सिमम पावर इसका वन है। ओके, तो हम लोग का इसका डिग्री वन हो गया और वन एक ऑड नंबर होता है। ओके, अगर वर्ड मतलब वन जो है सो ऑड नंबर है तो क्या बोला है, has at least one real root, तो इसका एक, एक, एक ना एक कम से कम रियल रूट होगा। और वो रियल रूट क्या होगा, वो जो up, whose sign is opposite to that of absolute term, तो ये एब्सोल्यूट टर्म इसको बोलते हैं हम लोग। ओके, तो ये हम लोग का जो, जो at least one real root है ना, वो रियल रूट किसके बराबर होगा, ये एब्सोल्यूट टर्म के निगेटिव, तो मतलब अपोजिट, तो ये हमारा प्लस वन है तो माइनस वन होगा, जो हम लोगों का एक रियल रूट होगा। सो समझ में आया आप लोगों को मैं क्या समझाना चाह रही हूँ? देखिए ये फोर्थ जो आप लोग पढ़े हो, every equation of an odd degree has at least one real root. इसी तरीके से हम लोग का देखिए अगर ऑड डिग्री है तो has at least one real root है ना, इसी तरह अगर इवन डिग्री होगा तो क्या होगा, तो every equation of an even even degree whose absolute term is negative has at least two real root, one is positive and other is negative. देखिए, या फिर मैं पचमा आप लोगों को बाद में काम आएगा तो फिर बाद में बताऊंगी वो थ्योरम, ऐसे मैं बोल दे रही हूँ, चाहो तो आप लोग लिख सकते हो। Every equation of an even degree whose absolute term, absolute term इसको बोलते हैं, whose absolute term is negative has at least two real root, और वो दो रियल रूट जो होगा ना वो होगा एक पॉजिटिव होगा और एक निगेटिव होगा। जैसे अगर x square minus four equal to zero ले रहे हैं तो एक्स स्क्वायर मतलब इसका इवन पावर है, तो हम लोगों का जो एब्सोल्यूट टर्म है, एब्सोल्यूट टर्म इसमें क्या है हम लोगों का x square x, x square minus four equal to zero है, तो यहाँ एक्स इक्वल टू जो आएगा हम लोगों का वो प्लस माइनस टू आएगा। ओके, एक पॉजिटिव आएगा और एक निगेटिव आएगा, दो रियल रूट आएगा। ये कब हम लोग का ये कंडीशन कब होता है, जब हम लोगों का वो एब्सोल्यूट टर्म निगेटिव होता है। तो, तो चलिए मैं ये ये थ्योरम जो पढ़ाई हूँ आप लोगों को, every equation of an odd degree has at least one real root, तो इसी एप्लीकेशन पे बेस्ड है आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, every polynomial equation of an odd degree, odd degree में क्या होता है, at least one real root. समझ में आया फोर का बी कैसे हुआ। चलिए फाइव नंबर देखिए, if f x equal to this है तो is divided by x minus three then remainder. तो देखिए आप लोग इसको एक्स माइनस थ्री से इसको डिवाइड कीजिएगा फिर रिमाइंडर लाइएगा तो आप लोगों को बहुत टाइम लगेगा। देखिए मैं इतना अच्छा ट्रिक बताने वाली हूँ ना जो सिंथेटिक डिवीजन के नाम से जाना जाता है, तो आप लोग भी बोलिएगा वाह क्या ट्रिक है। और अच्छे से ध्यान दीजिएगा, दो चार क्वेश्चन करके आप लोगों को प्रैक्टिस करवाऊंगी ताकि आप लोगों को अच्छे से आ जाए वो। और देखिए अब मैं फाइव क्वेश्चन का ट्रिक बताती हूँ, वेट कीजिए दो मिनट। देखिए हम लोग देखते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन। देखिए फाइव नंबर हम लोग का क्या है, एफ एक्स दिया हुआ है हम लोगों का, थ्री एक्स क्यू, पूरा आ नहीं रहा हुआ कैमरा में, रुक जाइए। चलिए देखिए एफ एक्स दिया हुआ है हम लोगों का थ्री एक्स क्यू, अगर आप लोगों के पास गेस पेपर है तो खोल के बैठिएगा। Three x cube minus four x square plus two x plus one, ये हम लोगों का एफ एक्स है और हम लोगों से पूछा जा रहा है एक्स माइनस थ्री से डिवाइड करने पे रिमाइंडर क्या बचेगा। ओके, तो क्या देखिए एफ एक्स इक्वल टू दिया हुआ है आप लोगों को और बोल रहा है एक्स माइनस थ्री से डिवाइड करने पे रिमाइंडर क्या होगा। ओके, तो देखिए एक सिंथेटिक डिवीजन आप लोग जानते होंगे, सिंथेटिक डिवीजन में क्या करना पड़ता है, पहले जो इक्वेशन दिया हुआ है ना उसको कंप्लीट फॉर्म में चेंज करना होता है। कंप्लीट फॉर्म में चेंज करने का मतलब है जैसे एक्स क्यू है, एक्स स्क्वायर है, एक्स है, तो ये हम लोग का कंप्लीट फॉर्म में चेंज है। अगर आप लोग का यहाँ पे एक्स क्यू रहता और फिर एक्स रहता तो आप लोग को प्लस जीरो एक्स स्क्वायर करके ऐड कर देना होता। ओके, आप लोगों को पूरा कंप्लीट रहना चाहिए इक्वेशन। तो ये हम लोगों का है, तो हम लोग पहले इसका कोफिशिएंट लिखेंगे। देखिए कैसे कोफिशिएंट लिखते हैं, यहाँ पे एक्स क्यू का कोफिशिएंट क्या है थ्री, इसका क्या है माइनस फोर, इसका क्या है टू, इसका क्या है वन, और यहाँ एक्स माइनस थ्री है ना, तो x minus three equal to zero करेंगे तो एक एक्स माइनस थ्री से डिवाइड करना है, तो x minus three equal to zero करेंगे तो हम लोग का एक्स इक्वल टू थ्री आ जाएगा। तो आप लोग को यहाँ पे थ्री लिख लेना है। ओके, और करना क्या है देखिए ऐसे कर लीजिए, उसका देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे वन डैश दे दीजिए। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है देखिए यहाँ थ्री में तो देखिए यहाँ पे डैश दे दिए तो यहाँ पे थ्री जैसे जैसे है वैसे लिख लीजिए, या थ्री थ्री जा क्या होगा नाइन, अब दोनों को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा फाइव, थ्री थ्री फाइव जा फिफ्टीन, दोनों को ऐड करेंगे तो क्या होगा सेवन, सेवनटीन, या सेवेंटी थ्री जा फिफ्टी वन, और फिफ्टी वन फिफ्टी वन और वन को ऐड करेंगे तो क्या होगा फिफ्टी टू। तो ये हम लोग का यहाँ एक्स क्यू से स्टार्ट था ना, तो यहाँ जो इक्वेशन आएगा हम लोग का एक्स स्क्वायर से होगा, three x square plus five x plus seventeen. अगर आप लोग एक्स माइनस थ्री से इसको डिवाइड करते तो आप लोगों को ये इक्वेशन आता, और आप लोगों का ये जो फिफ्टी टू लास्ट में आया है ये आप लोग का रिमाइंडर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का तो आप लोगों को समझ में आया ये फिफ्टी टू कैसे हुआ, कैसे रिमाइंडर निकाली, ये ट्रिक मैं आप लोगों को कितना अच्छा से समझाई। तो चलिए फाइव का हम लोग ऑप्शन देखते हैं कौन सा करेक्ट होगा। तो देखिए फाइव का हम लोग का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। मुझे पता है अभी आप लोगों को सिंथेटिक डिवीजन अच्छे समझ में नहीं आया मैं कैसे की हूँ, क्योंकि एक बार में किसी को समझ में नहीं आता, कोई आप लोग कोई ऐसा नहीं है कि आप लोग को नहीं आया तो बहुत बुरी बात है। मैं दो एक क्वेश्चन और करती हूँ और उस क्वेश्चन को और अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से आ जाए। और आप लोग ये ट्रिक सीख लीजिए, मैं हंड्रेड परसेंट कह सकती हूँ आप लोग के एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर आएगा। अगर मैक्सिमम स्टूडेंट जो नहीं पढ़े हुए हैं मुझसे वो इसको डिवाइड करेंगे और डिवाइड करने में बहुत सारा टाइम लगाएंगे, उसके बाद जो रिमाइंडर आएगा उसको लिखेंगे। लेकिन आप लोग थोड़ा सा स्मार्ट स्टडी तो कीजिए, आप लोग थोड़ा सीख लीजिए कुछ नया। तो देखिए मैं कैसे सिखाई। फाइव नंबर देखिए आप लोग देखें मैं कितना जल्दी बना ली, और आप लोग को समझा रही थी तो इतना टाइम लगा, मैं बनाती हूँ तो दस से पंद्रह सेकेंड लग, लगते हैं मुझे बनाने में। देखिए अब सिक्स नंबर हम लोग सिखा दिखाती हूँ आप लोगों को। देख लीजिए सिक्स नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, एफ एक्स दिया हुआ है ये और डिवाइड करना है एक्स माइनस फोर से और रिमाइंडर निकालना है। तो चलिए लिखते हैं क्वेश्चन। चलिए देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या है, f x equal to x five plus ten x four minus thirteen x cube plus eight x plus five. ये हम लोग का एफ एक्स दिया हुआ है और पूछा जा रहा है एक्स माइनस फोर से डिवाइड करने के बाद क्या मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग को देखना होगा ये कंप्लीट फॉर्म में है या नहीं। तो देखिए यहाँ पाँच है, यहाँ चार है, यहाँ तीन है और यहाँ एक है, दो वाला तो गायब है। तो हम लोग को इसको कंप्लीट फॉर्म में चेंज करना होगा। कंप्लीट फॉर्म में कैसे चेंज करते हैं देखिए यहाँ पे एक्स फाइव है सही है, टेन एक्स फोर है सही है, माइनस थर्टीन एक्स क्यू है सही है, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाला टर्म नहीं है तो यहाँ पे लिख देंगे जीरो एक्स स्क्वायर। समझ में आया क्या कैसे कंप्लीट फॉर्म में चेंज कर रहे हैं। और इसके बाद हम लोगों का एट एक्स है प्लस फाइव है, तो ये हम लोगों का कंप्लीट फॉर्म में चेंज हो चुका है। अब चलिए कंप्लीट फॉर्म में चेंज हो गया तो हम लोग क्या करेंगे, अब इसका कोफिशिएंट लिखेंगे। X to the power five का कोफिशिएंट क्या है वन, एक्स के पावर फोर का कोफिशिएंट क्या है टू, एक्स क्यू के पावर का पावर कोफिशिएंट क्या है माइनस थर्टीन, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है जीरो, एक्स का क्या है एट, और ये हम लोगों का लास्ट वाला है फाइव।
तो फाइव लिख दीजिए। यहाँ तक समझ में आया आप लोगों को अच्छे से। अब क्या करना है, देखिए x minus four equal to zero है तो आप लोगों को कर लेना एक्स इक्वल टू फोर। तो आप लोग को यहाँ पे फोर दीजिए और ऐसे साइन कीजिए और यहाँ पे डैश दे दीजिए और ऐड करना है तो वन और डैश यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन और जीरो ऐड करेंगे तो क्या आएगा वन। उसके बाद क्या करना है, ये दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख देना है। तो फोर वन जा फोर, इस दोनों को ऐड कर दीजिए फोर्टीन, या फिर हाँ, या फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, इस दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, छः में से तीन जाएगा तो तीन, ये फोर्टी थ्री आ जाएगा। अब ये दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, फोर और फोर्टी थ्री का तो क्या आ जाएगा, तीन चौका बारह के दो हासिल एक, चार चौका सोलह एक सत्रह, और इस दोनों को ऐड कीजिएगा तो वन सेवेंटी टू। उसी तरीके से आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे वन सेवेंटी टू को फोर से मल्टीप्लाई करना है तो क्या आ जाएगा, दो चौका आठ और सात चौका अट्ठाईस के आठ हासिल दो और एक दो चौका आठ, सात चौका अट्ठाईस के आठ हासिल दो, एक चौका चार दो छः, अब इस दोनों को ऐड कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, आठ आठ सोलह के छः हासिल एक नौ, और ये हो जाएगा, मैं सही ऐड कर रही हूँ ना, आठ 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 सोलह के छः हासिल एक, आठ एक नौ, यहाँ पे सिक्स, सिक्स नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। अब क्या करना है आप लोगों को, इस दोनों को मल्टीप्लाई करना है, four into six nine six, तो हम लोग का क्या हो जाएगा, छः चौक चौबीस के चार, देखिए ये ऐसे है ऐसे है, इसका ऐसे, इसका ऐसे, इसका ऐसे है, और ये लास्ट वाला है। ओके, समझ में आया मैं कैसे कर रही हूँ। यहाँ अब ये इस दोनों को मल्टीप्लाई किया, छः चौक चौबीस के चार हासिल दो, नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, दो अड़तीस के आठ हासिल तीन, और छः चौक चौबीस तीन सत्ताईस, तो हम लोग का क्या हो जाएगा सत्ताईस नवासी, मतलब टू सेवन एट नाइन। समझ में आया हम लोग का क्या आया, two seven eight nine, two seven eight nine. ये हम लोग का जो लास्ट में आता है ना, वही हम लोग का रिमाइंडर बचता है। क्या समझ में आया कैसे हुआ, चलिए एक बार दिखा बता देती हूँ। देखिए एफ एक्स इक्वल टू ये हम लोग का दिया हुआ था। देखिए ये ट्रिक सीख लीजिए, आप लोगों का काम आएगा। एग्जाम में डिवाइड करने में बहुत टाइम लगता है, मैं बता दे रही हूँ। अगर ये सीख लीजिएगा ना तो आप लोग बहुत जल्दी कर पाइएगा इसको। एफ एक्स दिया हुआ था, चलिए ठीक है, और एक नया कंसेप्ट आप लोग सीख रहे हैं तो आप लोग को टाइम लगेगा इसको सीखने में। एफ एक्स दिया हुआ है, ओके, और एक्स माइनस फोर से डिवाइड करना है, तो हम लोग को पहले तो सबसे पहले इसको कंप्लीट फॉर्म में चेंज करना होता है। तो कंप्लीट फॉर्म में चेंज करने का मतलब है यहाँ एक्स फाइव है, एक्स फोर है, एक्स क्यू है, जितना एक्स का पावर होता है ना सभी को सभी सभी होना चाहिए। तो हम लोग इसको कंप्लीट फॉर्म में चेंज कैसे किए, एक्स के power five plus ten x के power four minus thirteen x cube, और जीरो एक्स स्क्वायर नहीं था तो हम लोग जीरो से इंट्रोड्यूस कर दिए, zero into x square plus eight x plus five. इसको हम लोग कंप्लीट फॉर्म में जब चेंज कर लिए तब हम सभी का कोफिशिएंट यहाँ पे लिख दिए हैं। और कोफिशिएंट लिख देने के बाद यहाँ पे x minus four equal to zero है तो हम लोग एक्स माइनस फोर से डिवाइड करना है, तो इसके इक्वल टू जीरो करके एक्स इक्वल टू हम लोग का फोर आया, तो यहाँ पे हम लोग फोर लिख देंगे और यहाँ पे हम लोग डैश देंगे और ये दोनों को ऐड करेंगे, एक वन को और जीरो को। यहाँ डैश है कुछ नहीं है तो सीधे वन को ऐड कुछ में भी ऐड करें, मतलब कुछ है ही नहीं तो ऐड करेंगे तो वन ही आएगा। उसके बाद हम लोग क्या है, इस दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना है और दोनों को ऐड कर देना है। फिर इसको और इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना है, दोनों को ऐड कर देना है। फिर इसको और इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख, इसको और इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना है और ये दोनों को ऐड कर देना है। फिर इसको और इसको मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखना है, इस दोनों को ऐड कर देना है। इसी तरीके से हम लोग को करते जाना है। ओके, तो हम लोग का क्या आया answer two seven eight nine. तो चलिए हम लोग क्वेश्चन में टिक कर लेते हैं। देखिए मैं एक्सप्लेन करके पूरे अच्छे से बता रही हूँ, फिर भी आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। देखिए सेवन नंबर क्या है, इफ ए वन ये दिया हुआ है, A one A two A three dash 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 A N be the root of the equation A naught x के power n plus A one x के power n minus one plus A two x के power n minus two plus dash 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 A n equal to zero, then summation of alpha one alpha two alpha three. तो देखिए इसका क्या होगा, जब आप लोग को इस टाइप का आएगा ना तो आप लोग क्या कीजिएगा, इसका मैं एक जनरल फार्मूला बता देती हूँ ताकि आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन आएगा तो बना लीजिएगा। चलिए सेवन नंबर पे हम लोग, तो देखिए इसका हम लोग का फॉर्मूला होता है S N equal to summation of alpha one alpha two alpha three dash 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 alpha n equal to क्या होता है, माइनस वन के power n A to the power n divided by A naught. ये फॉर्मूला आप लोग अच्छे से याद रखिए, समझ में आया? ये आप लोगों को अच्छे से याद करना है। जैसे यहाँ पे एन है माइन तो एन तो है, तो यहाँ पे माइनस वन के power n mine N A के एन और ए जीरो है। यहाँ पे टू होता, एन अल्फा टू ए तक जब टू तक ही हम लोग कंसीडर करते तो माइनस वन के पावर टू हो जाता। ये बस आप लोगों को याद रखना है, ये अच्छे से याद रख लीजिए। आप लोगों को जितना जैसे याद करना है कर लीजिए, लेकिन आप लोगों को ये याद होना चाहिए। तो देखिए हम लोगों का क्या है इसमें सेवन नंबर, इसमें हम लोग को तीन टर्म तक है। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस वन के power cube divided by A three divided by A naught. तो माइनस वन का क्यू करेंगे तो हम लोग का क्या आएगा, minus one A three divided by A naught, तो minus A three upon A naught. तो हम लोगों का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया आप लोगों को अच्छे सब कुछ? देखिए वीडियो तो लंबा होगा, जब मैं इतना एक्सप्लेन से पूरा बेसिक से एडवांस बताऊंगी तो वीडियो तो लंबा होना स्वाभाविक है। तो आप लोग अगर चाहते हो कि मैं पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करूँ तो आप लोगों को पूरा वीडियो देखना होगा, और नहीं चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि नहीं आप लोग पूरा नहीं चाहते हो, आप लोग को सिर्फ आंसर से मतलब है, आंसर बता दे हो गया। तो ये भी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, नहीं मुझे एक्सप्लेन नहीं कीजिए, मुझे सिर्फ आंसर चाहिए, आंसर ही बताइए। तो नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसमें सिर्फ आंसर ही बताया जाएगा। ओके, सब आप ही लोग पे डिपेंड करता है, क्योंकि मैं बता तो आप ही आप ही लोग को रही हूँ ना, खुद को तो बताना नहीं है। चलिए एट नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए एट नंबर यही मैं अभी तो थोड़ा देर पहले आप लोग को फार्मूला बताई और आप लोगों को बोली हूँ याद करने के लिए, देख सकते हैं फार्मूला। अगर चाहे तो आप लोग इस फार्मूला का स्क्रीनशॉट ले सकते हो और अपने कॉपी में लिख लीजिए, अच्छे से याद होना चाहिए। माइनस वन के पावर ए, माइनस वन की power n A n divided by A naught.
एट नाइन नंबर क्वेश्चन क्या देखिए अल्फ़ा बीटा गामा इसके रूट है और हम लोगों से पूछा जा रहा है अल्फ़ा बीटा। तो अल्फ़ा बीटा मतलब इसमें दो टर्म है, तो दो टर्म है तो यही इसी फार्मूला का यूज करना है। माइनस वन के पावर एन ए एन, तो यहाँ पे दो टर्म है तो माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, तो A two upon A naught होगा, okay, A two upon A naught होगा। तो हम लोग का देखिए जो हम लोग का एक्सप्रेशन होता है ना, उस पहले ए वन आता है, फिर ए वन आता है, फिर ए टू आता है। तो मतलब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक्स क्यूब है, फिर एक्स स्क्वायर वाला टर्म गायब है और फिर एक्स है। तो हम लोगों को क्या लेना है, इसमें अल्फ़ा बीटा लेना है, तो मतलब फर्स्ट सेकेंड थर्ड टर्म लेना है, थर्ड और डिवाइडेड बाई वन। तो थर्ड क्या हम लोगों का five divided by seven, option number A correct हो जाएगा। समझ में आया मैं कैसे की, चाहे या फिर आप लोग को ये भी फार्मूला याद होगा अल्फ़ा इंटू बीटा का फार्मूला क्या होता है, ओके। तो हम लोग का देखिए आप लोग को इससे पता है दो टर्म लिए तो यहाँ पे स्क्वायर हो गया तो one A A two upon A naught, ये हम लोगों का जो होता है ना फर्स्ट टर्म वो हम लोग का होता है ए जीरो, तो ये हम लोग का है ए जीरो और ए जीरो होता है एक्स क्यू और एक्स स्क्वायर वाला टर्म गायब है, जो कि हम लोग का अगर ए वन ए वन लेना रहता है तो वो हम लोग का जीरो होता है। समझ में आया मैं क्या बता रही हूँ? इसको आप लोग क्या कीजिएगा ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अगर आप लोग को अच्छे से नहीं समझ में आ रहा है मैं क्या बता रही हूँ, तो आप लोग को seven x cube plus zero x square plus five x plus eleven लिख लेना है। और ये अल्फा बीटा का फॉर्मूला क्या हो जाएगा हम लोग का, माइनस वन के power n A two upon A naught. तो हम लोग का ये है ए जीरो है, ये है ए वन है, सॉरी इसमें ए जीरो है, ए वन है, ए टू है, और हम लोग का फॉर्मूला क्या आया A two upon A naught, मतलब five upon seven, option number A correct हो जाएगा। समझ में आया नाइन नंबर क्वेश्चन कैसे हुआ। टेन नंबर क्या अल्फा बीटा का with the root of this alpha beta, देखिए दो है तो अगर दो था तो हम लोग का क्या था फॉर्मूला माइनस वन के पावर एन, तो वो तो हम लोग का हो जाएगा A n divide by A naught, मतलब ए टू, तो ये हम लोग का A zero A one A two, मतलब सी डिवाइडेड बाई ए। देखिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। देखिए मैं आप लोग को एक फार्मूला बता दी हूँ जिससे आप लोग कितना सारा क्वेश्चन आसानी से बना सकते हो बिना किसी स्ट्रगल के। एलेवन क्या है, देखिए अल्फा बीटा गामा रूट दिया हुआ है और दिया हुआ है P x cube plus Q x square plus R x plus S equal to zero, और अल्फा बीटा गामा तीन दिया हुआ है। देखिए जब तीन था तो क्या होगा माइनस वन का क्यू, तो माइनस वन तो बाहर आ जाएगा। उसके बाद क्या था A three divided by A zero, तो A zero A one A two A three, मतलब ए थ्री क्या है seven minus seven by P. देखिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। समझ में आ रहा है मैं कैसे बना रही हूँ। देखिए ट्वेल्व नंबर क्या है, if alpha beta gamma are the root of this, तो अल्फा देखिए एक ही टर्म इसमें लिया हुआ है तो माइनस वन के पावर वन, तो वन हो माइनस वन के अगर वन करेंगे तो माइनस वन आएगा और यहाँ आ जाएगा A one upon A zero. तो आप लोग ध्यान से देखिएगा आप लोग, ओके। आप लोग पहले देखिए माइनस थ्री एक्स क्यू है, उसके बाद है सिक्स स्क्वायर, तो आप लोग को क्या लेना है माइनस ए वन, तो मतलब एक्स क्यू के बाद एक्स स्क्वायर आता है, मतलब minus six divided by A naught कितना है माइनस थ्री, तो हम लोग इससे ये काट देंगे तो थ्री टू जा सिक्स आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। देखिए ट्वेल्व नंबर आप लोग को नहीं समझ में आया होगा, मुझे पता है, अच्छे से बताती हूँ।
देखिए ट्वेल्व ट्वेल्व नंबर क्या है। वीडियो में आज ज़्यादा क्वेश्चन कवर नहीं कर पाऊंगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, करना भी पड़ेगा, नहीं तो आप लोगों को समझ में ही नहीं आएगा। और हिंदी इंग्लिश तो है नहीं जो आप लोग रट के चले जाइएगा और एग्जाम में अच्छा स्कोर कर लीजिएगा। ट्वेल्व नंबर मुझे बताना है ना, तो देखिए ट्वेल्व नंबर कैसे होगा, ट्वेल्व नंबर कहाँ है, ये है। तो सबसे पहले तो इसको आप लोग सही से लिखिए, पहले एक्स क्यू वाला टर्म लिखिए, तो minus three x cube plus six square plus four x minus nine, ये हो गया। और हम लोग क्या करना होता है, ये ए जीरो होता है, ये ए वन होता है, ये ए टू होता है, ए थ्री होता है। तो हम लोग का क्या फॉर्मूला है, एक ही टर्म लेना है ना, तो माइनस वन और A one divided by A zero. तो हम लोग का क्या है, देखिए माइनस वन है, ए वन क्या है सिक्स और ए नॉट कितना है माइनस थ्री, माइनस माइनस कर जाएगा थ्री टू जा सिक्स, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आ जाएगा। समझ में आया? देखिए थर्टी नंबर क्या है, alpha beta gamma delta are the root, ये दिया हुआ है और अल्फा चाहिए। देखिए इसमें क्या है, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे। यहाँ पे अल्फा है ना, तो यहाँ पे हम लोग का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस वन के power one divided by A one divided by A zero, ये हम लोग का ए जीरो है और ए वन इसको समझ लेंगे तो। लेकिन देखिए आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है, एक्स फोर के बाद एक्स क्यू आता है ना, तो यहाँ पे एक्स क्यू को है ही नहीं, तो एक्स क्यू का कोफिशिएंट कितना है जीरो, तो जीरो अपॉन एनीथिंग क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट इसमें क्या गलती करेंगे पता है आप लोगों को, देखेंगे ये नेक्स्ट टर्म क्या है, तो इसको आप मान लेंगे, वो एक्स क्यू का जो टर्म होता है ना वो इसको मान लेंगे और वन बाई वन करके ऑप्शन नंबर ए करेक्ट कर देंगे। लेकिन आप लोग बहुत समझदार हो, तो आप लोग क्या करना है, ये फॉर्मूला तो आप लोग को याद हो ही गया होगा। और क्या करना है, एक्स फोर के बाद देखना है एक्स क्यू का कोफिशिएंट खोजिए, एक्स क्यू का कोफिशिएंट क्या है। तो अगर आप लोग से ऐसे नहीं होता है तो सबसे पहले उसको कंप्लीट फॉर्म में चेंज कर लीजिए और उस इक्वेशन से आप लोग देखिए ताकि आप लोगों से कोई गलती ना हो। फोर्टीन नंबर देखिए अल्फा बीटा दिया हुआ है और पूछ रहा है अल्फा बीटा गामा, तो इसमें फॉर्मूला क्या लगेगा हम लोगों का, माइनस वन के पावर क्यू और क्या होगा A three upon A naught. देखिए एक्स फोर का टर्म है, एक्स क्यू का टर्म है, एक्स स्क्वायर का है और एक्स का टर्म इसमें नहीं है। ये है हम लोग का A zero, A one, A two और यहाँ ए थ्री का टर्म चाहिए ना, तो ए थ्री का टर्म इसमें है ही नहीं। एक्स वाला जो टर्म था ना वही हम लोगों का था एक्स का टर्म, तो वो हम लोगों का है ही नहीं, तो ये हम लोगों का जीरो हो जाएगा। समझ में आया? इसमें ए थ्री लेना है लेकिन ए थ्री का टर्म ही नहीं है, ये ए जीरो है, ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, जो एक्स वाला टर्म है तो उसका हम लोग का जीरो इंटू एक्स है, तो हम लोग का उसका टर्म ही नहीं है, तो जीरो बट्टे एनीथिंग जीरो हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, देखिए alpha beta gamma be the root of x cube plus p x square plus q x plus r, तो symmetric function alpha square beta क्या हो जाएगा। तो देखिए ये अगर आप लोग सिमेट्रिक वाला पढ़े होंगे तो आप लोगों को पता होगा ये कैसे बनता है। मैं बताती हूँ आप लोगों को इसको सॉल्व कैसे करते हैं। तो देखिए हम लोग का यहाँ अल्फा स्क्वायर बीटा निकालना है ना, तो आप लोग क्या कीजिएगा इसको क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन मैं बता रही हूँ ना आप लोगों को।
यहाँ पे बता देती हूँ, यहीं पे अच्छा रहेगा, आप लोगों को अच्छे से क्वेश्चन भी दिखेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या हम लोगों का क्या नहीं बताना है, summation of alpha square beta. तो आप लोग इसको लिख सकते हैं summation of alpha into summation of alpha beta. और समेशन ऑफ अल्फा यहाँ क्यूब तीन है ना, तो यहाँ पे समेशन ऑफ अल्फा एक एक टर्म को जोड़ना है, तो यहाँ पे होगा alpha plus beta plus gamma, और यहाँ होगा अल्फा इंटू बीटा, तो ये हम लोगों का होगा alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha. आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताते रहिए, आप लोगों को जैसे अभी प्रीमियर वीडियो में डालती हूँ ये डेली रात को नौ बजे, तो लाइव चैट में बताते रहिए आप लोगों को कैसा लग रहा है वीडियो। ओके, देखिए ये alpha plus beta plus gamma और ये है। उसके बाद क्या करना है आप लोगों को, ये हम लोग कैसे मल्टीप्लाई करते जाएंगे, अल्फा स्क्वायर बीटा, उसके बाद क्या हो जाएगा बीटा स्क्वायर अल्फा, तो हम लोग का क्या हो जाएगा अल्फा स्क्वायर बीटा का summation plus three times of alpha beta gamma. तो हम लोग को क्या निकालना है, ये निकालना है। तो हम लोग को क्या करना होगा, ये जो हम लोग का होगा alpha summation of alpha into alpha beta minus three summation of alpha beta gamma कर देना होगा। तो देखिए क्या होगा हम लोगों का, आप लोग देखते रहिए। और मैं आप लोगों को एक बात बता दी, अगर आप लोग से इससे इस, इस इक्वेशन देके कोई समेशन ऑफ अल्फा पूछेगा तो क्या बताइएगा, समेशन ऑफ अल्फा होता है एक टर्म का देख रहा है ना, तो एक टर्म का क्या होगा माइनस माइनस ऑफ ए के power one divided by A zero, x cube है तो एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पे पी है तो यहाँ पे हो जाएगा पी। समेशन ऑफ अल्फा क्या होगा, माइनस पी होगा। तो देखिए आप लोगों को समेशन ऑफ अल्फा समझ में आया क्या होगा, समेशन ऑफ अल्फा ये सब पहले ही निकाल के रख लीजिए। जब भी आप लोग को इस टाइप से सिमेट्रिक फंक्शन का कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप लोग summation of alpha, summation of alpha beta, summation of alpha, alpha beta gamma सभी के सभी वैल्यू निकाल के रख लीजिएगा। तो समेशन ऑफ अल्फा क्या आया, समेशन ऑफ अल्फा आया आप लोगों को माइनस पी, कहीं पे साइड में लिख लीजिएगा summation of alpha equal to minus P. और निकालिएगा आप लोग समेशन ऑफ अल्फा बीटा, तो समेशन ऑफ अल्फा बीटा दो टर्म है तो क्या हो जाएगा माइनस वन के पावर दो divided by A two upon A naught. तो माइनस वन के पावर तो क्या होगा A two divided by A naught. तो एक्स क्यू है, एक्स स्क्वायर है, एक्स है, तो ये हम लोगों का क्या हो जाएगा क्यू। तो यहाँ हम लोगों का क्या आया है क्यू। उसके बाद हम लोगों का अल्फा बीटा गामा यहाँ तीन टर्म लेना है तो लास्ट टर्म वाला माइनस के साथ आ जाएगा, तो ये हम लोगों का माइनस are होगा। ये पता है आप मुझे पता है आप लोगों को alpha beta gamma, alpha beta और अल्फा निकालने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। Summation of alpha minus beta, summation of alpha beta Q और summation of alpha beta minus R, ये तीनों आप लोगों को जैसे पता है। तो समेशन ऑफ अल्फा के जगह पे आप लोग रख दीजिएगा minus P, summation of alpha beta के जगह पे रख दीजिएगा क्यू, और ये, ये वैल्यू निकालना है हम लोग का, तो ये वाला इधर आ जाएगा तो minus of three of alpha beta gamma और अल्फा बीटा गामा का वैल्यू है माइनस are, तो ये हम लोग का हो जाएगा three R minus P Q. तो मतलब three option number three R minus P Q option number C correct हो जाएगा। समझ में आया मैं कैसे की? देखिए मैं एक बार फिर से समझाती हूँ, मुझे पता है आप लोगों को नहीं समझ में आया। देखिए क्या की हूँ मैं, अल्फ़ा बीटा गामा ये दिया हुआ था, ये अल्फ़ा बीटा गामा इसका रूट दिया हुआ था इस इक्वेशन का। आप लोगों को निकालना था summation of alpha square beta. Okay, देखिए अल्फ़ा स्क्वायर बीटा निकालना था तो हम लोग को क्या हो जाएगा, तो हम लोग अल्फ़ा स्क्वायर बीटा को अल्फ़ा इंटू अल्फ़ा बीटा लिख सकते हैं ना, तो यहीं पे लिखे summation of alpha into summation of alpha beta. तो अल्फ़ा की जगह पे हम लोग का सभी एक टर्म वाला को ऐड लेना, ऐड करना था और बीटा अल्फ़ा बीटा की जगह पे दो दो टर्म वाले को, फिर जो दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए तो हम लोगों का ये वैल्यू आया। आप लोग मल्टीप्लाई कर कीजिएगा तो आप लोग को इसी टाइप का आएगा। और आप लोग को ये निकालना था और ये गिवन है, ये गिवन है, तो आप लोग इसको निकाल लिए। तो चलिए आज मैं आप लोगों को क्वेश्चन नंबर पंद्रह तक देख, देखते हैं आगे, अगर ईजी ईजी होगा तो मैं बता दूंगी। हाँ बहुत ईजी ईजी है, चलिए बता ही देते हैं। सेवन सिक्सटी नंबर ये है और आप लोगों को अल्फा इंटू बीटा मतलब दो टर्म को लेना है। ओके, दो टर्म को लेना है तो क्या हो जाएगा, माइनस वन के पावर दो divided by A two upon A naught, minus one का स्क्वायर तो वन ही हो जाएगा, ए टू है तो ए टू क्या है थ्री और ए नॉट क्या है वन, तो क्या हो जाएगा आप लोगों को एक्स फोर दिया हुआ है प्लस थ्री एक्स थ्री इस फोर वाला टर्म है, क्यू वाला टर्म है, और देखिए सॉरी मुझसे गलती हो गया, देखिए ये हम लोग का ए जीरो है, ए वन है, ए टू है। जैसे सभी स्टूडेंट देखिए ए टू जो है ना ये नहीं है हम लोगों का, यही मैं गलती की, जैसे मैक्सिमम स्टूडेंट गलती की है, गलती करते हैं वही मैं भी कर दी। आप लोग को देखना होगा एक्स फोर है, थ्री एक्स क्यू है, तो एक्स स्क्वायर वाला टर्म भी तो रहना चाहिए, तो जो एक्स स्क्वायर वाला टर्म है ना वही हम लोग का ए जीरो है, ए वन है, ए टू है, तो एक्स स्क्वायर वाला टर्म तो जीरो है, तो हम लोग का इसका आंसर डी आएगा। समझ में आया क्या मैं क्या की? आप लोग को पहले इसको कंप्लीट फॉर्म में चेंज कर लीजिएगा, एक्स फोर है, एक्स क्यू है, एक्स स्क्वायर भी रहना चाहिए, ऐसे करके अगर एक्स स्क्वायर नहीं है तो जीरो इंटू एक्स स्क्वायर करके लिख लीजिएगा और देख लीजिएगा A zero A one A two नाम दे दीजिएगा और इस फार्मूला से आप लोग बना लीजिएगा। सेवेंटी नंबर ये दिया हुआ है और इसका फार्मूला अल्फा बीटा गामा है, मतलब माइनस वन के पावर क्यू और माइनस वन के पावर क्यू, तो हम लोग का ये वाला आएगा, माइनस वन का क्यू और ये सेवेंटीन का सी हो जाएगा। एटीन देखिए ये दिया हुआ है और ये हम लोग का अल्फा इंटू देखिए यहाँ पे दो टर्म लिया है ना, यहाँ पे देखिए एक्स क्यू है, एक्स स्क्वायर है, एक्स है, चलिए इसमें सभी है तो खुशी की बात है। दो टर्म है तो माइनस वन का स्क्वायर और A zero A one A two, तो मतलब माइनस सोलह, तो माइनस यहाँ पे माइनस सोलह आ जाएगा, एटीन का सी आ जाएगा। नाइनटीन क्या है देखिए, चलिए आज वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसलिए मैं एटीन तक ही छोड़ती हूँ आप लोगों को, आगे आने वाले वीडियो में आप लोगों को और बता दूंगी। ओके, तो चलिए मैं वीडियो को यहीं पे समाप्त करती हूँ। देखिए टोटल हम लोग के पास कितना क्वेश्चन है, टोटल हम लोग के पास फिफ्टी टू है, तो कल का जो वीडियो आएगा उसमें मैं पूरा कंप्लीट करवा दूंगी। आज एटीन तक ही रहने देते हैं, वीडियो बहुत लंबा हो गया। और ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। ओके, आप लोग को इसी टाइप से जैसे आज मैं पूरा एक्सप्लेन करके अच्छे से बताई हूँ, इसी तरीके से आप लोग चाहते हो वीडियो, या फिर आप लोग चाहते हो मैं क्वेश्चन बताऊँ और आंसर में टिक लगवाऊँ ताकि आप लोग याद कर सको। आप लोग किस टाइप से चाहते हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ताकि मैं उसी टाइप के आप लोगों के लिए वीडियो लाऊँ। और डेली रात को नौ बजे इस चैनल पर जरूर आइएगा। maths honours के स्टूडेंट, आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास चलता है। गेस पेपर का video solution इतने अच्छे से कोई भी प्रोवाइड नहीं करवाने वाला है, ये मैं आप लोगों को वादा करती हूँ।
इससे अच्छा आप लोगों को कहीं नहीं मिलने वाला है। और मैं ये बता दूँ, बता देती हूँ, आप लोग के एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आएगा तो गेस पेपर से ही आएगा। और गेस पेपर आप लोग पूरा का पूरा मैथ याद नहीं कर सकते हो, आप लोग हिंदी याद कर सकते हो, यहाँ तक कि फिजिक्स केमिस्ट्री भी रट सकते हो, लेकिन मैथ नहीं रट सकते हो। मैथ के लिए आप लोग को समझना ही होगा। और आप लोग को डिजिट चेंज कर देगा तो आप लोग से एग्जाम में क्वेश्चन ही नहीं होगा। इसके लिए आप लोग को समझना बहुत जरूरी है। तो आप लोगों को करना क्या होगा, डेली रात को नौ बजे मेरे साथ जुड़ना होगा गेस पेपर के video solution के लिए। और एक काम करना होगा, अगर आप लोग चाहते हो मैं पूरा कंप्लीट करवाऊँ, आज जैसे थ्योरी ऑफ इक्वेशन का पार्ट वन था, थ्योरी ऑफ इक्वेशन का पार्ट टू आएगा, और पार्ट टू में मैं सोचूंगी, चाहूँगी पूरा कंप्लीट ही कर दे। और नेक्स्ट वीडियो आप लोग के लिए ट्रिगोनोमेट्री का आएगा। और बहुत सारे स्टूडेंट का पेपर टू जो है वो प्रॉब्लम है, तो आप लोग चाहते हो पेपर टू भी आए तो आप लोग को इस वीडियो का मैक्सिमम शेयर करना होगा। जितने भी maths honours के स्टूडेंट हैं सभी के पास इस वीडियो को पहुँचाना होगा। जितना ज़्यादा शेयर कीजिएगा उतना ज़्यादा एक दिन में दो वीडियो भी आ सकता है। ऐसे डेली रात को नौ बजे आता है, डेली दिन में भी नौ बजे आ सकता है, डेली रात को भी नौ बजे आ सकता है, मतलब दोनों टाइम आएगा ताकि आप लोग का जल्दी कंप्लीट हो सके। और आप लोगों का एग्जाम एक अक्टूबर से है, तो मैं कोशिश करूंगी आप लोगों का जल्दी हो जाए। तो आप लोगों को करना है क्या है, वीडियो को मैक्सिमम शेयर करना है। चैनल पे कोई न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट पे मुझे जरूर बताइएगा आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो चलिए मैं वीडियो को यहीं पे समाप्त करती हूँ। Thanks for watching my video and thanks for coming SUPRIYA EDUCATION HUB. Okay bye, take care.